चलिए दोस्तों, आज Ajana Quiz के इस वीडियो में बात करते हैं इस ब्रह्मांड के सबसे जटिल मशीन की और जानते हैं हमारे शरीर के बारे में ऐसे ही 10 फैक्ट जो आपको किसी स्कूल में नहीं पढ़ाए जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। फैक्ट नंबर 1, दोस्तों जन्माने के बाद हमारे शरीर का हर एक हिस्सा अपने लेवल पर बढ़ता रहता है। हमारे शरीर के हर एक अंग की ग्रोथ होती है, लेकिन हमारे शरीर का एक हिस्सा ऐसा है जो कभी नहीं बढ़ता और वो है हमारी आंखों की काली पुतलियां, जो हमारे जन्म से मृत्यु तक एक ही साइज की ही रहती है, क्योंकि इसमें कभी भी ब्लड सप्लाई नहीं होती है। और आमतौर पर हमारे मानव शरीर वयस्क होने तक ही बढ़ता है, लेकिन हमारे नाक और हमारे कान मृत्यु तक स्लोली बढ़ते रहते हैं। फैक्ट नंबर 2, दोस्तों क्या आप जानते हैं कि इंसानी शरीर का सबसे बड़ा सेल्स महिला का अंड और सबसे छोटा सेल्स पुरुष का शुक्राणु होता है। एक वयस्क इंसान के शरीर में लगभग 73.2 ट्रिलियन सेल्स होता है। ये ब्रह्मांड में मौजूद सभी तारों से कई गुना ज्यादा है। हर रोज हमारे शरीर के करोड़ों सेल्स मर जाते हैं और उन्हें रिप्लेस कर देते हैं नए सेल्स, और ये रोजाना लगातार चलता रहता है। मगर ये 5 साल में हमारे शरीर के सभी सेल्स बदल जाते हैं। फैक्ट नंबर 3, सोते वक्त हमारे शरीर में कुछ समय के लिए पैरालिसिस यानी लकवा मर जाते हैं और ये हर एक व्यक्ति के साथ होता है ताकि हमारा शरीर बेहतरीन तरीके से आराम कर सके। और इसलिए जब हम सोने की कोशिश करते हैं और सोते हैं, उस वक्त हमारे हाथों में कोई चीज है तो नींद आते ही वो हाथ से छूट जाएगी, गिर जाएगी या हमारी हाथ पाँव शिथिल हो जाएगी। फैक्ट नंबर 4, इंसानी शरीर में उंगलियों के नाखून करीब 3.47 मिलीमीटर पर मंथ की रफ्तार से बढ़ते हैं और हमारी उंगलियों में से हमारे हाथों की मिडिल फिंगर के नाखून सबसे ज्यादा तेजी से बढ़ते हैं, जबकि हमारी पैरों की नाखून बहुत ही स्लो गति से बढ़ती है। हमारे पैरों की नाखून हमारे हाथों के उंगलियों के नाखूनों से 4 गुना कम तेजी से उगते हैं और पूरी जिंदगी में हम करीब 2 से 4 किलो जितने नाखून को काट देते हैं। ये नाखून हमारे शरीर का ही एक भाग होता है जो हमारी स्किन सेल से बने होते हैं। इन स्किन सेल्स को अपेंडेजेस कहते हैं और इन स्किन सेल्स के बेसिक मटेरियल्स कैरोटीन होता है और ये कैरोटीन एक टाइप का प्रोटीन है। ये कैरोटीन हमारे नाखून को, हमारे बालों को भी बनाता है। फैक्ट नंबर 5, एक एडल्ट इंसान के शरीर में करीब 5.5 लीटर खून होता है और हमारा दिल प्रति मिनट करीब 72 बार धड़क कर इस पूरे खून की फ्लो को हमारे पूरे शरीर में घुमाता है और ये रक्त हमारे पूरे शरीर में 4.8 टू 6.5 किलोमीटर पर आवर्स की स्पीड में घूमता है। और दोस्तों क्या आपको पता है कि हमारे शरीर की इन सब रक्तवाहिनियों को एक साथ जोड़ दिया जाए तो उसकी लंबाई करीब 1 लाख किलोमीटर हो जाएंगी। अब हमारी पूरे पृथ्वी का घिरावा 40,000 किलोमीटर है और इस हिसाब से एक इंसान के शरीर में इतने नसें, इतने रक्तवाहियां होते हैं कि पूरे पृथ्वी को 2.5 बार लपेट सकती है। और दोस्तों इससे भी ज्यादा खतरनाक और इससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग हमारे शरीर का एक अंग है जिसे कहते हैं हमारा दिल। तो चलिए जानते हैं दिल के बारे में। फैक्ट नंबर 6, आप जरा सोचिए दोस्तों कि अगर आपको किसी एक पंप के माध्यम से 6 किलोमीटर पर आवर्स की स्पीड से कहीं पर पानी पहुंचना है तो कितना बड़ा पंप चाहिए होगा। और अब ये सोचिए, पानी अगर आपको 10 किलोमीटर दूरी तक पहुंचना है तो कितना बड़ा पंप चाहिए होगा। और अब ये सोचिए, ये पानी आपको 1000, 2000, 5000 किलोमीटर दूर तक पहुंचना है तो कितना बड़ा पंप चाहिए होगा। शायद 1000, 2000 किलोमीटर दूरी तक एक ही टाइम में एक ही ग्रिप में पानी पहुंचा सके, ऐसा तो कोई पंप बना ही नहीं होगा। पर ये चौंकाने वाली बात यह है दोस्तों, हमारे शरीर का एक छोटा सा पंप हमारा दिल हमारा रक्त को पूरे शरीर की रक्तवाहिनियों में यानी 1 लाख किलोमीटर के विस्तार में लगातार बार बार घुमाता है, बिना रुके बिना थके, आपके जन्म से मरण तक एक भी बार बिना स्टॉप हुए। हमारा शरीर में सबसे ज्यादा मेहनत अगर कोई हिस्सा करता है तो वो है हमारा दिल। वो एक दिन में करीब 1 लाख बार धड़कता है और पूरे जिंदगी में 250 करोड़ बार। ये छोटा सा कुदरती पंप लाजवाब है ना दोस्तों। फैक्ट नंबर 7 फ्रेंड्स, और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये भी है कि जब हम छींक खाते हैं तब हमारी नाक और मुंह से 160 किलोमीटर पर आवर्स की स्पीड से हवा बाहर निकलती है और ये हवा को, इस छींक को हमें कभी भी रोकना नहीं चाहिए क्योंकि ये हवा हमारे गले में छेद कर सकती है। और इतना ही नहीं, इससे फेफड़े और दिमाग में भी प्रॉब्लम हो सकता है। फैक्ट नंबर 8, हम इंसानों का दिमाग दिन के मुकाबले में रात को ज्यादा चलता है और ज्यादा सपने देखने वालों इंसानों का दिमाग और ज्यादा तेजी से चलता है। ये सपने हमारे लिए एक रहस्य है, लेकिन सपनों के ऊपर बहुत सारी स्टडी भी हो चुके हैं और एक स्टडी के अनुसार अगर आप किसी बहुत ही ठंडे रूम में सोओगे तो आपको बहुत ज्यादा बुरी सपने आएंगे और हमें अब तक नहीं मालूम कि ऐसा क्यों होता है। फैक्ट नंबर 9, हमारे शरीर में लगभग 39 ट्रिलियन बैक्टीरिया होते हैं और इनमें से अरबों बैक्टीरिया हमारे स्किन के ऊपर भी शरीर के बाहर भी होते हैं। लेकिन इस बैक्टीरिया से घबराने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि इनमें से ज्यादातर बैक्टीरिया हमारे लिए कोई नुकसानकारक नहीं है। काफी तो ये बैक्टीरिया हमारे शरीर को ठीक करने में मदद करते हैं। ये बैक्टीरिया के लिए दरअसल हमारा शरीर एक बड़ा ग्रह से समान है। जैसे पृथ्वी एक ग्रह है जिस पर हम रहते हैं, वैसे ही हमारे शरीर पर बसे इन बैक्टीरिया के लिए हमारा शरीर एक बड़ा प्लेनेट ही है। और हमारे शरीर के अंदर और ऊपर जितने भी बैक्टीरिया होते हैं, सिर्फ उस बैक्टीरिया का वजन ही करीब 2 किलो होता है। फैक्ट नंबर 10, एक इंसान अपने पूरे जीवन काल में करीब 33,000 किलो खाना खा जाते हैं और ये वजन करीब 7 हाथी जितना होता है।